Hello, welcome to Ken Studies. इस वीडियो में हम marks analysis of reserve list of CAPF AC 2018 का देखेंगे। तो 2018 का जो है वो मार्क्स वो आपका पब्लिश हो गया है। तो इसमें हम देखेंगे, देखो कट ऑफ जो है जनरल का, जो जनरल का 282, ओबीसी का 281 था और एससी का 255 ओरिजिनल में देखोगे और एसटी का 251, लेकिन एसटी का कोई कैंडिडेट रिजर्व में नहीं है। इसमें 255, 281 और 282 जनरल में था। ये नॉर्मल जो पहले 416 कैंडिडेट्स का निकला था उस वाले लिस्ट में। अब इधर 50 निकला। अब देखोगे इसमें जनरल कैंडिडेट में देखो तीन कैंडिडेट जो है 282 लाए। अब आपके मन में ये डाउट होगा कि जब 282 कट ऑफ गया तो फिर जनरल कैंडिडेट 282 लाने के बाद भी क्यों नहीं क्वालिफाई हुआ। इसका रीजन है कि ये देखोगे 200, 281.5 प्लस कुछ भी है तो उसको राउंड ऑफ में 282 करते हैं। लेकिन चूंकि जितना लिस्ट, इसी वजह से मैं हमेशा बोलता हूं कि पॉइंट का मार्क्स जो होता है वो क्यों मायने रखता है। आपका ये यहां समझ में आएगा कि पॉइंट पॉइंट में मार्क्स जो है वो मायने रखता है। तो ये देखो तीन कैंडिडेट ऐसे हैं तो उनका एक्चुअल में 282 नहीं था, वो 281.5 से एबव था। तो हो सकता है किसी का 280, अ, आपका एग्जैक्ट तो उस बंदे का, क्योंकि सारे क्या मार्क्स हमारे पास पता नहीं है, लेकिन तो वो आप देखोगे कि उनका जो है 282.5 से एबव था, लेकिन 282 से कम है। तो यहाँ आपका पॉइंट में भी इंपॉर्टेंट होता है कि वन क्वेश्चन निगेटिव तो आपका 0.67 मार्क्स वो, तो ये वेरी करता है। तो देखोगे इसमें कि, जो टोटल कैंडिडेट्स, जो देखो जनरल में टोटल कैंडिडेट जो लिस्ट निकला उसमें 22 है, ओबीसी में आपके 24 है और एससी में आपके 4, यानी कि टोटल 50 कैंडिडेट्स। तो ये जनरल कैंडिडेट, जनरल कैटेगरी। तो जनरल कैटेगरी में देखो तीन कैंडिडेट ऐसे हैं जो 282, यानी कि वही 281.5 से आपका ज्यादा इनको आया होगा, ठीक है ना। तो 281.5 प्लस इनका स्कोर था। तो ये इसमें से तीन कैंडिडेट हैं। अब देखो 10 कैंडिडेट इसमें ऐसे हैं जिनका 281 आया, 9 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका 280 आया, तो यानी कि 2 आपका, तो देखो हर मार्क्स में आपके देखो 281 में जनरल के 10 कैंडिडेट हैं और ओबीसी के आपके देखोगे 2 कैंडिडेट होंगे जिनका कि एक्चुअल में ओबीसी का 281 कट ऑफ गया था, लेकिन ओबीसी का भी 281 है क्योंकि तो उनका 280 पॉइंट समथिंग आया था, ठीक है। तो ये आपके टोटल जो 22 कैंडिडेट हैं इसका जो मार्क ब्रेकअप है, तीन कैंडिडेट जो है 282 लाए हैं, 10 कैंडिडेट 281 और 9 कैंडिडेट जो है वो 280।
ओबीसी, ओबीसी में टोटल टू ये 24 कैंडिडेट और कट ऑफ जो ओरिजिनल जो लिस्ट शुरू में निकला था उसमें कट ऑफ 281 गया था, ठीक है। लेकिन अब जो कट ऑफ है एक तरह से ये 278 है। तो 278 में देखो आप ये अब देखना 281 में टू कैंडिडेट, यानी कि उनका 280.5 प्लस स्कोर था। 11 कैंडिडेट 280 में आए हैं, 7 कैंडिडेट 279 में है, 4 कैंडिडेट 280 78। अब समझ सकते हो यहाँ भी हो सकता है ये जो आपका है तो उसमें से कुछ का 2 यानी कि 277.5 से लेकर के आपका 278 और 0.49 इसके बीच में, तो आप ये मानो कि यहाँ 11 कैंडिडेट हैं, यहाँ 7 कैंडिडेट हैं, यहाँ 4, नो डाउट इस मार्क्स में और कैंडिडेट थे, लेकिन उसमें भी पॉइंट में जिनका अधिक हुआ उनका ही सिलेक्शन हुआ। क्योंकि 4 को इस देखो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। एक्चुअल मेन लिस्ट में यहाँ वाले का प्रॉब्लम हुआ, यहाँ पॉइंट में ये भी लाए हुए होते, सिर्फ पॉइंट। सपोज सेकेंड पेपर में हाफ मार्क्स किसी में और मिल गया हुआ होता है, एक ऐसे में किसी को 9 मिला, 9.5 मिल गया हुआ होता, या ग्रामर में किसी में हाफ मार्क्स मिला, वो फुल 1 मार्क्स मिल गया हुआ होता, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन यहाँ जो कैंडिडेट, तो यहाँ ज्यादा कैंडिडेट होंगे, हो सकता है 10 कैंडिडेट होंगे, लेकिन जिनका पॉइंट में अच्छा है कि सपोज किसी का 277.99 सपोज था, या अब 277 पॉइंट किसी का फाइव भी है, 6 भी है, लेकिन किसी का 278.77.9 है, तो उनको प्रेफरेंस जो भी मिलेगा, ये आपका पॉइंट जीरो जो है जीरो पॉइंट जीरो टू मान के चलो, यहाँ भी आपको एक्चुअल में समटाइम आप अनलकी होगे तो इसके कारण भी, अदरवाइज इसका कोई मतलब नहीं होता है कि इतना मार्क्स ये जो टॉपर है उनके लिए कोई मार्क्स मतलब नहीं रखता, 2 मार्क्स 4 मार्क्स इधर उधर हो गया तो। लेकिन जब आप एकदम बॉर्डर पे होते हो तब पॉइंट में भी मायने रखता है। एससी में, एससी में देखो दो चार कैंडिडेट थे, तो टू, 255 कट ऑफ था, तो 255 टू कैंडिडेट्स का और टू कैंडिडेट्स का 254, यानी कि इनका जो है 254 पॉइंट समथिंग था, 255 से एक्चुअल में कम था, तो राउंड ऑफ करके मार्क्स दिया जाता है, जो आपका राउंड ऑफ किया जाता है। किसी का सपोज 254.6 है तो उसको राउंड ऑफ करके 255 किया जाता है। ये मान के चलो कि किसी का सपोज 254 ही होगा, 254.3 भी हो सकता है, तब भी वो राउंड ऑफ करके 254 ही होगा। लेकिन किसी का 253.7 या सिक्स या फिर फाइव नाइन समथिंग कुछ भी है तो वो उसको राउंड ऑफ करके ये किया। तो टोटल हमने देखा कि आपके पास कितने कैंडिडेट थे, टोटल 50 कैंडिडेट का रिजर्व में निकाला गया। उसमें से जनरल के आपके 22 कैंडिडेट, ओबीसी के आपके 24 कैंडिडेट, एससी के आपके 4 कैंडिडेट। अब इसमें ब्रेकअप देखोगे तो 282 मार्क्स जो हुआ वो 3 कैंडिडेट हैं, 281 मार्क्स जो है वो आपके 10 कैंडिडेट हैं, 280 जो है वो 9 कैंडिडेट हैं। इसमें आप ब्रेकअप देखोगे तो आपके 281 में आपके टू कैंडिडेट हैं, 280 में आपके 11 कैंडिडेट हैं, 279 में आपके ये हैं सेवन कैंडिडेट, फिर 278 में आपके फोर कैंडिडेट हैं और एससी ये, ये के ये एसटी में कोई भी Reserve List में रिजल्ट नहीं दिया गया। तो ये ब्रेकअप। तो यहाँ बताने का मेरा मकसद यही चीजें था कि जो आपका पॉइंट में मार्क्स होता है उसका भी मायने रखता है। आप लोग जो भी हो, देखो जो एक्सेलेंट है और जो लोएस्ट है, हमेशा मैं बोलता हूँ कि ये यदि है तो जो अपर में है, जो first rank, second rank, ten rank, hundred rank ला रहा, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं, और जो नीचे है जो कि रिटर्न में क्वालिफाई नहीं कर पा रहा है या बहुत कम मार्क्स ला रहा, उसके लिए भी कोई वो। लेकिन जो बीच में है क्रीम वाले कैंडिडेट, जो आपको लगता है कि हम थोड़ा सा पुश करेंगे तो हो जाएगा, उनके लिए प्लीज प्लीज ये आई ओपनर है। दिस इज, ये किसी का ये नहीं, ये एक्चुअल यूपीएससी का जो मार्क्स है उसी का डिस्क्रिप्शन है। तो ये चीजें मैंने जो ये है वो बता रहा हूँ, वो डिस्क्राइब किया, वो एक्सप्लेन आपको किया। आई होप ये अच्छा लगा। और ये मैंने पूरे लिस्ट का जो 50 है तो उनका सबका ब्रेकअप का मार्क्स का वो दिया हुआ है। देखो इसमें जो फर्स्ट रैंक था तो उसका 82, 282, तो रिटर्न में देखो ये दोनों कैंडिडेट जो हैं दोनों चीज में एक्चुअल बराबर बराबर है। देखो ये आपका इनका मार्क्स जो है 184 रिटर्न में और 98, 184, 98। फिर देखो जस्ट ये देखो इस कैंडिडेट का 206 मार्क्स रिटर्न में, एक्सेलेंट मार्क्स 200 प्लस देखोगे बहुत अच्छा मार्क्स है था। अब लेकिन इंटरव्यू में देखो इसको बहुत कम मिला, ओनली 75 मार्क्स। ऐसे ही देखो इधर इंटरव्यू में इस बंदे का 105, 105 बहुत अच्छा, लेकिन रिटर्न में यहाँ कम आया। तो यहाँ ऐसा देखो किसी चीज में आपका, तो ये आई आपका जो प्रॉपर तरीका से देखोगे तो ये आई ओपनर है। तो इसको आप यदि देखना है तो आप पॉज करके देख सकते हो। तो ये सारे का हमने ये डाल दिया है। ये सेकंड पेज है और ये आपका थर्ड पेज। लास्ट देखो ये जो चार कैंडिडेट हैं ये ओबीसी के हैं, सॉरी ये एससी के कैंडिडेट हैं चार, तो उसमें से दो लोग हैं जो एक मैंने ये अजय कुमार सोनकर का ऑलरेडी दिखाया था, ये मेरा कैंडिडेट था, ठीक है, इसका दिखाया था। फिर आपको इस कैंडिडेट का एक जो आपका, हाँ, अजीत वर्मा का मैंने आपको दिखाया था, वो हमारा कैंडिडेट था। और एक आपका ये फर्स्ट पेज में आपका ये रक्षा राम मिश्रा, तो ये तीन कैंडिडेट जो थे वो हमारे थे। तो आई होप इसको पॉज करके जो भी है यदि देखना है, एनालिसिस करना है तो वो चीज़ को आप देख सकते हो। यदि कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में डालें या आप व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। जिन्हें भी टेस्ट देना है वो आपके Studies पे टेस्ट दे सकते हैं दोनों पेपर का। Thanks for watching this.